दोस्तों, एनआईए के द्वारा एक अभी चार्जशीट दायर की जाती है और उस चार्जशीट की पूरी डिटेलिंग अगर देखी जाए तो ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा चौंकाने वाली बात भी है और हमारी सिक्योरिटी को लेकर के बहुत ज़्यादा कंसर्निंग बात भी है। मुद्दा ये है कि म्यांमार से जिन मुस्लिम रोहिंग्यास को निकाला गया वो अभी इंडिया में इलीगली आ रहे हैं और साथ में अलग-अलग स्टेट्स में, अब स्टेट भी आप एक नहीं, आंध्र प्रदेश देख लो, जम्मू कश्मीर देख लो, दिल्ली, वेस्ट बंगाल, असम और अब तमिलनाडु में, और हो सकता है कि मोर और लेस पूरे देश में आप इनकी प्रेजेंस को देख सकते हो, बट यस आइडेंटिफाई करना बड़ा मुश्किल हो रहा है। क्यों? क्योंकि इनके पास में वो आधार कार्ड है जिस आधार कार्ड को लेकर के आप अपनी डे टू डे लाइफ में जो भी डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस होता है उसको कंप्लीट करते हैं। अब सवाल यहाँ पर यह आता है कि इन रोहिंग्या मुस्लिम्स के पास में आधार कार्ड कैसे आया? तो इसी चीज़ को लेकर के यहाँ पर ये रिपोर्ट डिस्कस करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस वीडियो में हम आगे बढ़ें उससे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि PW OnlyIAS के द्वारा ऑफलाइन बैचेज हैं वो स्टार्ट किए जा रहे हैं हिंदी मीडियम और English मीडियम दोनों के लिए, और ये आप एनरोल कर सकते हो। हमारे चारों सेंटर्स मुखर्जी नगर, करोल बाग, लखनऊ, पटना, यहाँ पर हम ये, अ, एक तरीके से सेशंस कंडक्ट करने वाले हैं। ये जो हमारे बैच स्टार्ट हो रहे हैं वो चलेंगे, जिसमें आपको प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू एक इंटीग्रेटेड अप्रोच मिलेगी इन तीनों के लिए। और साथ में काम करने का जो तरीका होगा, स्टूडेंट्स पे फोकस करने का जो काम तरीका होगा, that is CTR model based. That means हम क्लास टेस्ट रिव्यू करेंगे, उसके बेसिस पर एक एक स्टूडेंट के ऊपर अटेंशन देने का पूरा प्रोसेस हमारा यहाँ पर फाइनलाइज्ड है। इसमें आप यूपीएससी के लिए और स्टेट पीएससी के लिए प्रिपेयर कर सकते हो और ये अपने आप में आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि यहाँ पर हम कहते हैं ना जीरो टू एडवांस लेवल पर ले जाने के एफर्ट्स करने वाले हैं। आप इसके लिए और जानकारी के लिए आप इस दिए हुए contact number double nine two zero six one three six one three पे आप कंटेक्ट कर सकते हो, आपको पूरी डिटेल वहाँ पर और मिल जाएगी। तो हम बात कर रहे थे यहाँ पर कि रोहिंग्यास का जो मामला है ना वो वाकई में अभी बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बनता चला जा रहा है और इस सेंसिटिविटी को हमें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपने बहुत सी रिपोर्ट्स देखी होंगी कि इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर लगातार दबाव बनाया जाता है कि स-, भारत सरकार के द्वारा एक एरोगेंट, एक कहते हैं ना कि ओपिनियन अपना रखा है, एरोगेंट स्टैंड है कि रोहिंग्यास को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, जबकि रोहिंग्यास को उनके देश में कितनी बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बट उसके पीछे इंडियन बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं, बहुत सारे कंसर्न्स हैं जिनको हम डिस्कस करने वाले हैं। और उसके अलावा जो हम लीगल एस्पेक्ट की बात करें कि हाँ भाई कानूनन तौर पर इंडिया इनको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है तो उसके पीछे क्या आर्ग्यूमेंट्स हम दे सकते हैं, तो ऐसी परिस्थितियों में ये आर्टिकल हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो बने रहिए साथ में। देखो, सबसे पहली बात तो एनआईए के द्वारा संडे को, that means कल की ही बात है, एक चार्जशीट दायर की जाती है जिसमें तीन इंडिविजुअल्स का एक तरीके से खुलासा होता है कि वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग केसेस में उलझे हुए हैं, जिनमें बांग्लादेश से इंडिया की तरफ जो है वो कहते हैं ना बच्चों को और महिलाओं को लाया जाता है और उनको बेचा जाता है। अभी अपने आप में बहुत बड़ी कंसर्निंग बात है कि महिलाएं और बच्चे जो कि वल्नरेबल सेक्शन के पार्ट हो जाते हैं उनका यहाँ पर खरीद फरोख्त होना ये अपने आप में इंडिया के लिए भी सवाल की बात है कि क्यों हो रहा है ऐसा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक कहते हैं ना कि एडवर्स सेक्स रेशियो है, महिला बच्चे लड़कियां कम होने की वजह से फिर आप खरीद फरोख्त में लग जाते हो। तो ये अपने आप में वाकई में एक ह्यूमन राइट्स का वायलेशन भी देखने को मिल रहा है। बट वहीं दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इनके द्वारा जो बांग्लादेशी नेशनल्स हैं वो तो इन्वॉल्व हैं ही। अब आपको ये ध्यान होना चाहिए कि 2017 में, वैसे तो 1982 से लेकर अभी तक लगातार रोहिंग्या मुस्लिम्स को एक्सोडस का सामना करना पड़ रहा है। म्यांमार आपको पता है जिसको बर्मा पहले बोलते थे, उसकी एक साउथ वेस्टर्न एरिया में प्रोविंस है जिसका नाम है रखाइन, या फिर इसको हम उनकी लैंग्वेज में बोलते हैं रहाइन बोला जाता है। उस रहाइन प्रोविंस में ज़्यादातर ये रोहिंग्या मुस्लिम्स की लोकेशन आपको मिल जाएगी। अब होता क्या है कि 1982 से लगातार यहां पर इनको एक्सोडस का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि इनका धर्म है मुस्लिम और म्यांमार में मेजोरिटी है बुद्धिस्ट की, तो इस वजह से इनके ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जाता है। वहां की मिलिट्री जो है जुंटा, उसके द्वारा एक्शन लिए जाते हैं और ऐसे में ये लोग जान बचा करके निकल जाते हैं अलग-अलग देशों में। आप देखोगे कि आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ पर है इन रोहिंग्याज की बात की जाए तो वो है बांग्लादेश में। लगभग एक लाख, मतलब दस लाख के लगभग आप देखोगे कि रोहिंग्याज को यहाँ पर रोका हुआ है। यहाँ पर एक एरिया है बासनचार करके आइलैंड है, वहाँ पर इनको लोकेट किया हुआ है। इसके अलावा इंडिया में भी इनकी पॉपुलेशन अच्छी खासी बताई जा रही है कि 30 से चालीस हज़ार के लगभग रोहिंग्याज हैं वो इन्फिल्टर कर चुका है। अब ये तो चलो हमारे पास में डॉक्यूमेंट अवेलेबल है, रियलिटी तो कुछ और भी हो सकती है। इसके अलावा थाईलैंड की बात कर लो, मलेशिया की बात कर लो, इधर इंडोनेशिया की बात कर लो, ठीक है, आगे सऊदी अरब, पाकिस्तान, यहाँ पर भी रोहिंग्याज अपनी जान बचा करके निकले हुए हैं। पर सवाल ये आ जाता है कि यहाँ पर फिर बाद में अगर कहीं पर भी सिक्योरिटी को थ्रेट पहुंचाने वाली एक्टिविटीज़ किसी भी रिफ्यूजी, रिफ्यूजी के द्वारा की जाती है तो वो देखो मुश्किलें हो जाती हैं। आपको एक चीज़ यहाँ पर थोड़ी समझने वाली बात है कि एक तो होता है माइग्रेंट्स और एक होता है रिफ्यूजीज, दोनों में आपको डिफरेंस आपको पता है तो वो बहुत बढ़िया। नहीं देखो सिंपल सी बात है, रिफ्यूजीज बेसिकली वो होते हैं जिनको आप बाई प्रेशर अपनी जगह छोड़ने के लिए मजबूर करते हो, और माइग्रेंट्स वो होते हैं जो अपनी बाई चॉइस कि हाँ जी मुझे कहीं जाकर के जॉब करनी है और उसके बेसिस पर मुझे आगे एक्सपोजर लेना है, तो वो निकलता है। तो कहने का मतलब रिफ्यूजी और माइग्रेंट्स में एक थिन लाइन डिफरेंस है कि आप यहाँ पर प्रेशर के बेसिस पर आप अपनी जगह छोड़ रहे हो या फिर आप अपनी खुद अपनी चॉइस से जा रहे हो। तो यहाँ पर रिफ्यूजीज का मामला है अगर हम रोहिंग्याज की बात करें। अब देखो होता क्या है कि हमारे यहाँ पर महिलाओं की शादियां नहीं होती, तो इस चक्कर में इन रोहिंग्याज की वैसे रेलेवेंस बनी हुई है। दूसरी, यूपी, राजस्थान, जम्मू कश्मीर वाले एरिया में इस तरीके के रैकेट्स देखने को मिले हैं, कई पकड़े भी गए हैं। पर सबसे बड़ी बात आती है कि इनके पास में कागजात कहाँ से आते हैं, और यही रैकेट जो है वो अभी तमिलनाडु में पकड़ा गया है। अब आप देखोगे कि ये रैकेट कैसे काम करता है। देखो होता क्या है कि जो बांग्लादेशी नेशनल या फिर जो भी इस तरीके की ह्यूमन ट्रैफिकिंग को कंडक्ट करने वाले इंडिविजुअल्स हैं ना, वो क्या करते हैं, करप्ट गवर्नमेंट ऑफिशियल से कंटेक्ट करते हैं और उनको कहते हैं कि आपके पास में कोई भी अगर डेड इंडिविजुअल की इंफॉर्मेशन आती है कि हाँ जी ये इंडिविजुअल इंडियन सिटीजन था पर अब अभी दुनिया में नहीं है, तो वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, वो बांग्लादेशी नेशनल या जो भी इलीगल एक्टिविटीज में इंडल्ज इंडिविजुअल्स हैं, वो क्या करेंगे, उस डेटा को अपने साथ में एक्सेस करेंगे कि हाँ जी डेटा आ गया, उसके बदले में उनको गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को पैसा दे दिया जाता है। अब उसमें आधार की इंफॉर्मेशन है वो निकाल ली जाती है। अब आधार की इंफॉर्मेशन जैसे निकलेगी तो डीओबी कुछ ना कुछ प्रिंटेड होगी उस आधार पे। अब उससे वो जो इंडिविजुअल्स जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग में और इस तरीके की इन्फिल्ट्रेशन करवा रहे हैं रोहिंग्यास की, वो लोग क्या करेंगे, रोहिंग्या कैंप्स में जाकर के या फिर वहां पर अपने नेटवर्क के लोगों को इन्फॉर्म करेंगे कि फला फला डेट का हमारे पास में एक आधार कार्ड अवेलेबल है, जिसके, जिस इंडिविजुअल का आधार कार्ड है वो तो मर चुका है, पर हमें उसकी जगह रिप्लेसमेंट अगर मिल जाए तो काम बन जाए। तो ऐसे में फिर रोहिंग्यास में से उनमें से देखा जाएगा कि हाँ भाई इस एज ग्रुप में या इस पर्टिकुलर डेट ऑफ बर्थ के आसपास का कौन इंडिविजुअल है, उसको पिक किया जाएगा और फिर उसकी डिटेल ला करके और डेटा जो है इस आधार कार्ड में अपडेट करवा दिया जाएगा। अब इस तरीके से क्या करते हैं कि ये इलीगल मैनर में इनके पास डॉक्यूमेंट्स आ जाते हैं। एक बार डॉक्यूमेंट एक बन गया ना आधार, फिर आप देखो पैन कार्ड इनका बन जाता है, राशन कार्ड इनका बन जाता है, बैंक अकाउंट खुल जाता है, इनके पास वोटर आईडी तक आ जाती है। और साथ में एक चीज बड़ी ज्ञान की दी जाती है कि बेटा आपको नौकरी के लिए अप्लाई नहीं करना है, अगर इन कागजों का यूज करके आपने नौकरी के लिए अप्लाई कर दिया तो आप पकड़े जाओगे। तो इस तरीके की प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है इन लोगों को। तो कुल मिलाकर के ये अपने आप में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है हमारे लिए। और ये तो तमिलनाडु में पकड़ा गया है, ये वाला जो केस मैं बता रहा हूं आपको, जहां पर तीन इंडिविजुअल जो हैं वो इस तरीके से डेड इंडिविजुअल्स या डिसीज्ड इंडिविजुअल के आधार कार्ड को, आधार कार्ड का डेटा निकलवाते हैं और उसमें अपडेट करवाते हैं। तो अब आप समझ सकते हो कि सिचुएशन कितनी ज्यादा ग्रेव है, कितना ज्यादा अलर्ट होने की जरूरत है। अब देखो इंडिया पे सवाल तो बहुत उठाते हैं कि इंडिया जो है वो बिल्कुल एक तरीके से इनसेंसिटिव होकर के काम कर रहा है, इंडिया को कम से कम समझने की जरूरत है कि आप, आपके पड़ोस में इतनी परेशानी हो रही है, आप इन लोगों को क्यों नहीं एक्सेप्ट करते। देखो जी सीधी बात है, पहली चीज तो इंडिया की गवर्नमेंट का सीधा स्टैंड क्या आता है कि हम 1951 का जो रिफ्यूजी कन्वेंशन है उसके सिग्नेटरी नहीं है, हम उसके ऊपर साइन नहीं, हमने साइन नहीं किए। क्यों नहीं किए? सबसे पहली चीज तो रिफ्यूजी की जो डेफिनेशन है वो इंडिया ने रिजेक्ट कर रखी है। इंडिया ने बोला कि बोला आप पॉलिटिकल और कल्चरल एस्पेक्ट में तो रिफ्यूजीज की बात कर देते हो, अब आप बताइए, या सिविल एस्पेक्ट में बताइए, इकोनॉमिक एस्पेक्ट में कोई रिफ्यूजी नहीं हो सकता, कोई इंडिविजुअल अपने देश को इस वजह से नहीं छोड़ सकता कि हाँ जी मेरे तो यहाँ पर इकोनॉमिक प्रॉब्लम चल रही है, इस वजह से मैं छोड़ करके दूसरे देश में जाना चाहता हूँ। तो बोला इकोनॉमिक एस्पेक्ट में नहीं होने की वजह से डेवलप्ड कंट्रीज है ना वो अपने आप को बचा करके रख लेते हैं। तो ऐसे में इंडिया ने बोला रिफ्यूजी की डेफिनेशन प्रॉपर करो तो हम एक्सेप्ट करेंगे। दूसरी कि अगर यहां पर इंडिया इस तरीके की कन्वेंशन को साइन कर लेता है तो इंडिया को यहां पर सोवरन डिसीजन लेने में प्रॉब्लम आएगी। भाई सीधी बात है, ये हमारा घर है इंडिया, तो यहां पर किसको हमें एंट्री देनी है किसको नहीं देनी, ये हमारा खुद का डिसीजन होना चाहिए ना। अब अगर इस कन्वेंशन को आप साइन कर लोगे तो वहां पर आप इंडिपेंडेंट डिसीजन नहीं ले पाओगे, तो सॉवरेनिटी कंसर्न इंडिया का। तीसरा देखो जी, हमारे पास में ऑलरेडी 140 करोड़ लोगों की जनसंख्या है, तो ऐसे में रिसोर्सेज हमारे पास कम है, हम कैसे इस तरीके से हैंडल कर पाएंगे। और चौथी चीज देखो जी, साउथ एशिया ऑलरेडी बहुत ज्यादा डिस्टेबलाइज्ड रीजन है, हमारी पोरस बॉर्डर के चलते ऑलरेडी कितने ही लोग इलीगली इंडिया में आ चुके हैं। आप खुद देखो कि बांग्लादेश का जब से लिबरेशन हुआ है उस समय की बात की जाए तब से लेकर अभी तक असम में कितनी ज़्यादा डिस्टेबलाइजेशन या एक तरीके से इंस्टेबिलिटी बनी हुई है, तो इस वजह से इंडिया ने ये कन्वेंशन नहीं साइन कर रखी। बट यस, अगर इंडिया में कोई रिफ्यूजी या इलीगल इंडिविजुअल इंडिया में घुस जाता है तो देखो उस परिस्थिति में इंडिया के पास में कुछ प्रोविजंस हैं जिनके आधार पर गवर्नमेंट एक्शन लेती है, जैसे foreigners act 1946, passport entry into India act of 1920, registration of foreigners act of 1939, citizenship amendment act 2019 जिसका बेस है 1955 का। इन तीनों इन चारों की अगर बात करें ना तो इसमें इंडिया सीधी सीधी अपनी तरफ से एक्शन ले सकता है कि अगर कोई फॉरेनर जिसके पास में लीगल डॉक्यूमेंट नहीं है उसको डिटेक्ट करना है, उसको डिटेन करना है या फिर उसको उसके ही देश में रिटर्न करना है, तो फॉरेनर्स एक्ट के आधार पर यह काम किया जा सकता है। Passport entry into India act की बात करें तो इसमें अगर कोई भी फॉरेनर इलीगली इंडिया में आ गया और उसका पासपोर्ट जब्त करने का जो प्रोविजन है वो अवेलेबल है। इसके अलावा आप रजिस्ट्रेशन ऑफ फॉरेनर्स एक्ट की बात करें तो इसमें यह कहा जाता है कि कोई भी फॉरेनर अगर इंडिया में आ रहा है लॉन्ग वीजा पे तो उसको चौदह दिन के अंदर अंदर इन्फॉर्म करना पड़ेगा इंडियन ऑफिशियल्स को, जिससे कि वो फिर प्रॉपरली अपने जर्नी को कंटिन्यू कर सके। और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का आपको पता ही, हम ऑलरेडी अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, जिसमें यह है कि हमारे पड़ोसी तीन देश बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से जो Hindu, Christian, Jain, Parsi, Sikh, Buddhist community के कोई भी लोग आते हैं तो उनको हम सिटीजनशिप जल्दी देने की कोशिश कर रहे हैं। बट यस, इसको लेके भी एक अलग कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है, वो हम बार बार टाइम टू टाइम डिस्कस करते रहते हैं। तो ऐसे में अब आपके लिए रोहिंग्यास को लेकर के एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, नेशनल सिक्योरिटी, नेशनल इंटरेस्ट, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, तो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल हमने डिस्कस किया, ठीक है। Thank you.